Hello friends, welcome to Gurukul classes with the exam academy. जैसा पता है कि हम यहाँ पे जीके की इंपॉर्टेंट के क्वेश्चन सीरीज को डिस्कस कर रहे हैं और ये हमारा जीके की सीरीज का पार्ट सेवन है, जिसमें अगेन आपके लिए कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रखे गए हैं जो आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल हो सकते हैं आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो चलिए यहाँ टाइम वेस्ट नहीं करते हुए यहाँ एक एक क्वेश्चन को वन बाई वन यहाँ पे हम डिस्कस करना शुरू करते हैं। देखिए आज का हमारा पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि ग्राफीन, ग्राफीन क्या है? तो जानते रहिएगा जो ग्राफीन होता है यह एक कार्बन का अपरूप है और कार्बन का अपरूप दिखा है ऑप्शन नंबर ए में, तो हमारे यहाँ ए नंबर राइट आंसर हो जाएगा। आपको याद रखना है कि जो ग्राफीन होता है ये कार्बन का अपरूप होता है। फिर देखिए आ जाएंगे सेकंड नंबर हमारा क्वेश्चन क्या, क्या, क्या कह रहा है कि डीआरडीओ, डीआरडीओ द्वारा विकसित आकाश है। तो आकाश क्या, जो डीआरडीओ ने जो विकसित किया है आकाश, तो ये आकाश है क्या? तो जानते हैं आकाश एक मिसाइल की नाम है और मिसाइल कैसी मिसाइल है? तो जानते हैं यह सतह से हवा में मार करने वाली मिसाइल प्रणाली है, जो कि ऑप्शन नंबर ए में आया है, इसलिए हमारे यहाँ ए नंबर या राइट आंसर हो जाएगा। आपको याद रखना है कि डीआरडीओ ने जो आकाश मिसाइल विकसित की है यह सतह से हवा में मार करने वाली मिसाइल प्रणाली है, ये आपको याद रखना है। फिर देखिए आ जाएंगे थर्ड नंबर हमारा क्वेश्चन क्या कह रहा है कि सूर्य का अध्ययन करने के लिए, सूर्य का अध्ययन करने के लिए इसरो द्वारा दो हज़ार उन्नीस और बीस में प्रक्षेपित किया जाने वाला अंतरिक्ष यान का नाम क्या है? तो आपको याद रखना है कि सूर्य का अध्ययन करने के लिए इसरो ने जिस अंतरिक्ष यान को दो हज़ार उन्नीस और बीस में लॉन्च किया है उसका नाम है आदित्य। और आदित्य देखिए है ऑप्शन नंबर बी में, तो हमारे यहाँ पे बी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। आपको याद रखना है कि सूर्य का अध्ययन करने के लिए इसरो ने जिस अंतरिक्ष यान को प्रक्षेपित किया है दो हज़ार उन्नीस और बीस के बीच में, उसका नाम क्या है? उस अंतरिक्ष यान का नाम है आदित्य। फिर देखिए आ जाएंगे फोर्थ नंबर हमारा क्वेश्चन क्या कह रहा है कि स्वतंत्रता पूर्व भारत में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की पहली महिला अध्यक्ष कौन थी? तो जानते रहिएगा स्वतंत्रता पूर्व, स्वतंत्रता के पूर्व भारत में जो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की जो पहली महिला अध्यक्ष थी वो थी एनी बेसेंट। और एनी बेसेंट दिखे हैं आपको ऑप्शन नंबर सी में, तुम्हारे यहाँ पे सी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। आपको याद रखना है कि स्वतंत्रता पूर्व भारत में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की पहली महिला अध्यक्ष जो थी वो कौन थी? एनी बेसेंट। फिर देखिए आ जाएंगे यहाँ पे फिफ्थ नंबर हमारा क्वेश्चन क्या कह रहा है कि दो देखिए दो हज़ार पंद्रह में संसद में पेश किया गया जीएसटी, जो जीएसटी विधेयक है ये क्या है? तो दो हज़ार पंद्रह में जो संसद में पेश किया गया था जीएसटी विधेयक, तो ये जी, जीएसटी विधेयक था क्या? देखिए ऑप्शन में क्या है, एक वित्तीय विधेयक था या फिर एक आर्थिक विधेयक नहीं था। और इस देखिए पहला दिया है एक वित्तीय विधेयक, दूसरा है एक आर्थिक विधेयक नहीं, और एक संविधान संशोधन विधेयक और एक है एक साधारण विधेयक। तो जानते रहिएगा दो हज़ार पंद्रह में संसद में पेश किया गया जो जीएसटी विधेयक था ये जानते रहिएगा था एक संविधान संशोधन विधेयक, और संविधान संशोधन विधेयक की बात आई है ऑप्शन नंबर सी में, तो हमारे यहाँ पे सी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। आपको याद रखना है कि जो जीएसटी जो था, जीएसटी जिसको पेश किया गया था, कहाँ पेश किया गया था? संसद में पेश किया गया था, ये एक संविधान संशोधन विधेयक था। फिर देखिए आ जाएंगे सिक्स नंबर हमारा क्वेश्चन क्या कह रहा है कि विश्व तंबाकू निषेध दिवस कब मनाया जाता है? तो जानते रहिएगा विश्व तंबाकू निषेध दिवस जो मनाया जाता है ये मनाया जाता है इकतीस मई को, और इकतीस मई देखिए है ऑप्शन नंबर बी में, तुम्हारे यहाँ बी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। आपको याद रखना है विश्व तंबाकू निषेध दिवस जो मनाया जाता है वो 31 मई को मनाया जाता है। फिर देखिए सेवन नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है कि विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है? तो जानते रहिएगा विश्व पर्यावरण दिवस जो मनाया जाता है ये मनाया जाता है 5 जून को। 5 जून देखिए आया है ऑप्शन नंबर सी में, तो हमारे यहाँ सी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। आपको याद रखना है कि विश्व पर्यावरण दिवस जो मनाया जाता है वो 5 जून को मनाया जाता है। फिर देखिए आ जाएंगे एट्थ नंबर हमारा क्वेश्चन क्या कह रहा है कि मध्य प्रदेश, मध्य प्रदेश में स्थित वैश्विक विरासत स्थल भीमबेटका प्रसिद्ध है। तो कह रहे हैं कि मध्य प्रदेश में जो वैश्विक विरासत स्थल जो भीमबेटका है, तो भीमबेटका किस लिए प्रसिद्ध है? तो देखिए ऑप्शन ए में क्या है, वनों के लिए, ऑप्शन बी में है पर्वत श्रृंखलाओं के लिए, ऑप्शन सी में देखिए है पाषाण आश्रय या रॉक शेल्टर के लिए, या फिर ऑप्शन डी झरनों के लिए। तो जानते रहिएगा मध्य प्रदेश में जो स्थित वैश्विक विरासत स्थल जिसका नाम क्या है भीमबेटका, भीमबेटका जो प्रसिद्ध है वो है पाषाण आश्रय या रॉक शेल्टर के लिए, और रॉक शेल्टर या पाषाण आश्रय देखिए ऑप्शन नंबर सी में है, इसलिए हमारा सी नंबर यहाँ राइट आंसर हो जाएगा। आपको याद रखना है कि भीमबेटका में जो है पाषाण आश्रय पाए जाते हैं, जिसे हम इंग्लिश में रॉक शेल्टर भी कहते हैं। फिर देखिए आ जाएंगे नाइन्थ नंबर हमारा क्वेश्चन क्या कह रहा है कि Mangal orbiter mission, Mangal orbiter mission Mangalyaan को किस वर्ष प्रक्षेपित किया गया था? तो जानते रहिएगा मंगल ऑर्बिटर मिशन मंगलयान को जानते रहिएगा इसको जो प्रक्षेपित किया गया था ये किया गया था 2013 में, और 2013 देखिए आए हैं ऑप्शन नंबर यहाँ बी में, तो हमारे यहाँ बी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। आपको याद रखना है कि मंगलयान को 2013 में प्रक्षेपित किया गया था। इसका काम क्या था? इसका काम था मंगल और मंगल जो ग्रह है उसका चक्कर लगाना, उसका ऑर्बिट करना, ये इसका मिशन था, ये याद रखना। और कब प्रक्षेपित किया गया? 2013 में। फिर देखिए आ जाएंगे नेक्स्ट नंबर हमारा क्वेश्चन क्या कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सी एक गैस रंग रंगहीन एवं गंधहीन नहीं है? इसका मतलब कि तीन तो ऐसी गैसें हैं जो रंगहीन और गंधहीन हैं, लेकिन इन, इन चारों ऑप्शन में कोई एक ऐसी गैस है जो कि रंगहीन और गंधहीन नहीं है, मतलब उसमें आपको गंध भी मिलेगा और उसमें रंग भी मिलेगा। तो इसमें देख लेते हैं इसमें कौन सा है। तो जानते रहिएगा नाइट्रोजन जो होता है ये गैस जो होता है ये रंगहीन और गंधहीन होती है, और क्लोरीन जो आया है, ये क्लोरीन जो आया है जानते रहिएगा यही हमारा सही आंसर हो जाएगा, राइट आंसर। जानते रहिएगा कि क्लोरीन जो होता है ये गैस रंगहीन और गंधहीन नहीं होती है, इसलिए हमारा यहाँ ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, बी नंबर यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। यहाँ क्वेश्चन कह रहा था कि कौन सी गैस जो है रंगहीन एवं गंधहीन नहीं है, तो जो नहीं है वो कौन है, क्लोरीन है। और कौन सी होती है गैस रंगहीन और गंधहीन, नाइट्रोजन हो गया, हाइड्रोजन हो गया और ऑक्सीजन हो गया, ये आपको याद रखना है। फिर देखिए आ जाएंगे इलेवन नंबर हमारा क्वेश्चन क्या कह रहा है कि डीबगिंग, डीबगिंग कौन सी प्रणाली होती है या कौन सी प्रक्रिया है? तो डीबगिंग कौन सी प्रक्रिया होती है, तो जानते रहिएगा डीबगिंग जो होती है ये एक सॉफ्टवेयर प्रोग्राम में त्रुटियों की जांच करने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है। कभी अगर आपने मान लिया आपने कभी कंप्यूटर में अगर प्रोग्रामिंग किया होगा, जैसे लैंग्वेज हो गया, सी हो गया, सी प्लस प्लस हो गया, जावा हो गया, तो जब प्रोग्राम में प्रोग्रामिंग कर दी जाती है तो अपने प्रोग्राम को चेक करने के लिए जो प्रक्रिया अपनाई जाती है उसको बोलते हैं डीबगिंग। उसमें देखा जाता है कि हमारा जो प्रोग्राम हमने क्रिएट किया है वो रन कर रहा है या नहीं, और डीबगिंग के माध्यम से हमें पता चल जाता है कि हमारे प्रोग्राम में कौन सी मिस्टेक है कौन सी नहीं। तो डीबगिंग का काम क्या होता है, एक सॉफ्टवेयर प्रोग्राम में त्रुटियों की जांच करने की प्रोसेस को ही हम क्या बोलते हैं, डीबगिंग कहते हैं।
फिर आ जाते हैं, देखिए ट्वेल्थ नंबर हमारा क्वेश्चन क्या कह रहा है कि भारत पाकिस्तान कारगिल युद्ध जो हुआ था, कारगिल युद्ध का कोड नाम क्या था? मतलब भारत और पाकिस्तान के बीच में जो कारगिल युद्ध हुआ था, उस कारगिल युद्ध को, युद्ध जो हुआ था उसका कोड नेम क्या रखा गया था इंडियन आर्मी के द्वारा? तो जानते रहिएगा भारत और पाकिस्तान के बीच में जो कारगिल युद्ध हुआ था, इसका जो कोड नेम था वो कोड नेम था, याद रखिएगा, ऑपरेशन विजय। और ऑपरेशन विजय देखिए है ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी में, तो हमारे यहाँ पे बी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। आपको याद रखना है कि भारत पाकिस्तान के बीच में जो कारगिल युद्ध हुआ था इसका कोड नेम रखा गया था ऑपरेशन विजय। फिर देखिए आ जाएंगे थर्टीन नंबर हमारा क्वेश्चन क्या कह रहा है कि यह कथन, मतलब यहाँ एक कथन दिया गया है, इस कथन को किसने कहा है ये आपको बताना है। यह कथन मानव के लिए यह मानव के लिए यह छोटा सा कदम मानवता के लिए एक बड़ी छलांग है, तो ये कथन किसके द्वारा कहा गया था? तो जानते रहिएगा ये बात कही गई थी नील आर्मस्ट्रांग द्वारा। जब ये पहली बार चंद्रमा पे गए थे तो उन्होंने ये स्टेटमेंट बोला था कि मानव द्वारा, ये मानव द्वारा मानव के लिए यह छोटा सा कदम है कि वो वहाँ चंद्रमा में पहुँच रहा है, ये मानव के लिए बहुत ही छोटा सा, मानव का ये छोटा सा कदम, लेकिन मानवता के लिए बहुत बड़ा बड़ी छलांग है कि वहाँ चांद तक पहुँचा। तो ये नील आर्मस्ट्रांग ने कहा था, ये आपको याद रखना है। फिर देखिए आ जाएंगे फोर्टीन नंबर हमारा क्वेश्चन क्या कह रहा है कि निम्नलिखित एजेंडों में से कौन सा पेयजल की शुद्धिकरण के लिए अच्छा है? तो यहाँ पे कौन सा होता है अच्छा होता है? तो जानते रहिएगा जो यहाँ फोर ऑप्शन दिए गए हैं, इन कह रहे हैं कि इनमें से कौन सा एजेंट जो है पेयजल शुद्धिकरण के लिए अच्छा अच्छा होता है। तो याद रखिएगा ऑक्सी जो ऑक्सीडाइजिंग जो ऑक्सीडाइजिंग जो एजेंट होते हैं ये पेयजल के शुद्धिकरण के लिए अच्छे होते हैं। और ऑक्सीजाइ ऑक्सीडाइजिंग एजेंट जो आया है, देखिए आया है ऑप्शन नंबर यहाँ पे डी में आया है, तो इसलिए हमारे यहाँ पे डी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। आपको याद रखना है कि जो पेयजल की शुद्धिकरण के लिए, उसके शोधन के लिए, उसको शुद्ध बनाने के लिए जो एजेंट जो ज़रूरी होते हैं वो कौन से होते हैं, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट, ये आपको याद रखना है। फिर देखिए आ जाते हैं नेक्स्ट नंबर हमारा क्वेश्चन क्या कह रहा है कि सूचना का अधिकार जिसे हम आरटीआई कहते हैं अधिनियम किस वर्ष में लागू हुआ? तो जो जो सूचना का अधिकार जिसे शॉर्ट में हम आरटीआई कहते हैं ये कब लागू हुआ था? तो जानते रहिएगा सूचना का अधिकार जिसे हम आरटीआई कहते हैं ये लागू हुआ था, याद रखिएगा 2005 में। और 2005 देखिए आया है ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी में आया है, इसलिए हमारा यहाँ बी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। आपको याद रखना है सूचना का अधिकार जिसे शॉर्ट में हम आरटीआई कहते हैं, यह जो अधिनियम जो आया लागू हुआ था ये 2005 में लागू हुआ था। फिर देखिए आ जाए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, देखिए सिक्सटीन नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है कि यूनेस्को यूनेस्को का वैश्विक विरासत स्थल विक्टोरिया हॉल किस भारतीय शहर में स्थित है? तो जानते रहिएगा यूनेस्को का वैश्विक विरासत स्थल जिसे विक्टोरिया हॉल कहते हैं ये स्थित है कोलकाता में। और कोलकाता देखिए है ऑप्शन नंबर यहाँ सी में, तो हमारे यहाँ सी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। आपको याद रखना है यूनेस्को का वैश्विक विरासत स्थल जिसे विक्टोरिया हॉल कहते हैं भारत के कोलकाता शहर में स्थित है। फिर देखिए आ जाएंगे सेवनटीन नंबर हमारा क्वेश्चन क्या कह रहा है कि Bismarck of India, Bismarck of India किसे कहा जाता है? तो जानते रहिएगा Bismarck of India Sardar Vallabh Bhai Patel ji को कहा जाता है। और वल्लभ भाई पटेल देखिए आए हैं ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी में आए हैं, तो हमारे यहाँ पे बी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। आपको याद रखना है कि Bismarck of India Sardar Vallabh Bhai Patel ji को बोला जाता है, इसलिए हमारा यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। फिर देखिए आ जाएंगे एटीन नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है कि भारत सरकार द्वारा रुपया, रुपया में जो ये जो रुपया का जो निशानी जो लिया गया है, जो नया जो है, किस वर्ष अपनाया गया? तो जो यहाँ कह सकते हैं कि रुपये की करेंसी का जो सिंबल जो है ये किस वर्ष अपनाया गया? तो जानते रहिएगा रुपये जो भारत सरकार द्वारा रुपये का जो सिंबल जो अपनाया गया था ये अपनाया गया था, याद रखिएगा दो हज़ार दस में। और दो हज़ार दस देखिए आया है ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी में, तो हमारे यहाँ पे बी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। आपको याद रखना है कि भारत सरकार द्वारा रुपये का जो सिंबल जो अपनाया गया था वो दो हज़ार दस में अपनाया गया था। फिर देखिए आ जाएंगे नाइनटीन नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है कि बी आई ओ एस का पूरा नाम क्या है? तो हमें ये बताना है B I S, B I, B I O S का पूरा नाम या फिर फुल, फुल फॉर्म आप कह सकते हैं क्या है। तो आपको याद रखना है कि बी आई ओ एस का जो फुल फॉर्म है वो है बेसिक इनपुट आउटपुट सिस्टम। और बेसिक इनपुट आउटपुट सिस्टम देखिए ऑप्शन नंबर बी में आया है, इसलिए हमारे यहाँ पे बी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। आपको याद रखना है कि बी आई ओ एस का जो फुल फॉर्म है वो है बेसिक इनपुट आउटपुट सिस्टम। फिर देखिए आ जाएंगे नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन क्या कह रहा है कि ट्वेंटी नंबर कि भारत की सबसे लंबी सीमा किस देश के साथ है? तो याद रखिएगा भारत की जो सबसे लंबी सीमा है वो बांग्लादेश के साथ है। और बांग्लादेश देखिए है ऑप्शन नंबर बी में, तो हमारे यहाँ पे बी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। आपको याद रखना है कि भारत की सबसे लंबी सीमा जो है वो बांग्लादेश के साथ जुड़ी हुई है। फिर देखिए आ जाएंगे नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन हमारा क्या कह रहा है कि एक गतिशील वस्तु अनिवार्य रूप से प्राप्त करती है, तो क्या प्राप्त करती है एक गतिशील वस्तु? जानते रहिएगा एक गतिशील वस्तु जो होता है वो अनि-, अनिवार्य रूप से जो प्राप्त करती है वो करती है गतिज ऊर्जा को प्राप्त करती है। और गतिज ऊर्जा देखिए आया है ऑप्शन नंबर ए में, तो हमारे यहाँ पे ए नंबर राइट आंसर हो जाएगा। आपको याद रखना है कि कोई अगर गतिशील वस्तु है तो अनि-, अनिवार्य रूप से वो गतिज ऊर्जा को प्राप्त करती है और गतिज ऊर्जा ऑप्शन नंबर ए में है, इसलिए हमारा ए नंबर राइट आंसर हो जाएगा। फिर देखिए आ जाएंगे हमारा ट्वेल्व, अ, ट्वेंटी टू नंबर हमारा क्वेश्चन क्या कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सी गैस ग्रीन हाउस नहीं है? तो निम्नलिखित में से कौन सी एक गैस ग्रीन हाउस नहीं है? तो जानते रहिएगा जो गैस ग्रीन हाउस गैस नहीं है उसे कहते हैं हाइड्रोजन। और हाइड्रोजन देखिए आया है ऑप्शन नंबर यहाँ डी में, तो हमारे यहाँ पे डी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। आपको याद रखना है कि जो गैस ग्रीन हाउस गैस नहीं है वो कौन सी गैस है? हाइड्रोजन है, जो कि ऑप्शन नंबर हमारा डी है। फिर देखिए आ जाएंगे नेक्स्ट नंबर हमारा क्वेश्चन क्या कह रहा है कि ऊंचाई पे, ऊंचाई पर उड़ते हुए विमान के केबिन के अंदर दबाव होता है। तो इसका मतलब कोई अगर विमान उड़ रहा है ऊपर, तो ऊपर उड़ते हुए उसके जो केबिन के अंदर का जो दबाव होता है वो किस तरह का होता है?
अब देखिए ऑप्शन में क्या दिया है, बाहर, बाहर के समान, बाहर के समान ही दबाव होता है, या बाहर से कम दबाव होता है, या फिर बाहर की तुलना में अधिक दबाव होता है, या फिर समुद्र तल पर सामान्य वायुमंडल दबाव होता है। तो जानते रहिएगा ऊंचाई पर उड़ते समय विमान के केबिन के अंदर का जो दबाव होता है वो आपको याद रखना है वो बाहर की तुलना में अधिक होता है। और बाहर की तुलना में अधिक देखिए आया है ऑप्शन नंबर सी में, तो हमारे यहाँ पे सी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। आपको याद रखना है कि ऊंचाई पर उड़ते समय, ऊंचाई पर उड़ते हुए विमान के केबिन के अंदर का जो दबाव होता है वो बाहर की तुलना में बहुत अधिक होता है, बाहर की तुलना में, इसलिए हमारा ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी नंबर यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। फिर देखिए आ जाएंगे 24 नंबर हमारा क्वेश्चन क्या कह रहा है कि सामान्य निम्नलिखित में से कौन सा कैंसर का कारण नहीं है। यहाँ है नहीं पूछ रहा है, कौन सा नहीं है ये पूछ रहा है। देखिए ऑप्शन में क्या है, पर्यावरणीय कारक, ऑप्शन बी में है अनुवांशिक उत-, उत्पर उत्परिवर्तन कारण, या फिर ऑप्शन सी में है अनुवांशिक संशोधन, या फिर ऑप्शन डी में है ट्रांसमिशन। तो जानते रहिएगा इन चारों में हमारा जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर जो डी है ट्रांसमिशन। जी हाँ, ट्रांसमिशन जो है ये जानते रहिएगा कैंसर का कारण नहीं होता है, और बाकी ये पर्यावरणीय कारण हो सकता है, अनुवांशिक जो है उत्परिवर्तन जो होता है ये भी हो सकता है, और अनुवांशिक संशोधन ये भी हो सकता है। लेकिन जो, जो आपका कैंसर का कारण नहीं होता वो कौन सा नहीं होता, ट्रांसमिशन नहीं होता, इसलिए हमारे यहाँ पे ऑप्शन नंबर जो डी होगा ये राइट आंसर हो जाएगा। फिर देखिए आ जाएंगे 25 नंबर हमारा क्वेश्चन कह रहा है कि भारत की दूसरी सबसे लंबी नदी कौन सी है। तो आपको याद रखना है कि भारत की दूसरी सबसे लंबी नदी जो है वो नदी है गोदावरी नदी, और गोदावरी देखिए है ऑप्शन नंबर यहाँ पे डी में, तो हमारे यहाँ डी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। आपको याद रखना है कि भारत की दूसरी सबसे लंबी जो नदी है वो कौन सी नदी है, गोदावरी नदी। फिर देखिए आ जाएंगे 26 नंबर हमारा क्वेश्चन क्या कह रहा है कि ओलंपिक में बैडमिंटन पदक जीतने वाला पहला भारतीय था, तो कौन, मतलब कौन था या थी जो है, तो ओलंपिक में बैडमिंटन में पदक जीतने वाला पहले भारतीय कौन है, तो याद रखिएगा ओलंपिक में ओलंपिक में बैडमिंटन में जीत पहला पदक लाने वाले जो खिलाड़ी हैं वो आपको याद रखना है वो हैं साइना नेहवाल। और साइना नेहवाल दिखे हैं ऑप्शन नंबर यहाँ पे डी में, तो हमारे यहाँ पे डी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। आपको याद रखना है कि ओलंपिक में बैडमिंटन में पदक जीतने वाली पहली जो भारतीय खिलाड़ी हैं वो कौन सी हैं, साइना नेहवाल हैं, इसलिए यहाँ ऑप्शन नंबर डी हमारे यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। फिर देखिए आ जाएंगे नेक्स्ट नंबर हमारा क्वेश्चन क्या कह रहा है कि देखिए आया है ऑस्टी, ऑस्टियोपोरोसिस किस रोग से संबंधित है। तो जो ऑस्टियोपोरोसिस जो है ये किस रोग से संबंधित है, तो याद रखिएगा ऑस्टियो जो आया है ऑस्टियोपोरोसिस जो है ये संबंधित है हड्डी के रोग से, और हड्डी देखिए है ऑप्शन नंबर ए में, तो हमारे यहाँ पे ए नंबर राइट आंसर हो जाएगा। आपको याद रखना है कि जो ऑस्टियोपोरोसिस जो है ये किससे संबंधित है, हड्डी के रोग से संबंधित है। फिर देखिए आ जाएंगे हमारा नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है कि आईपी एड्रेस, आईपी एड्रेस जो होता है, आईपी एड्रेस का क्या मतलब होता है, क्या अभिप्राय होता है? तो जानते रहिएगा एक जो आईपी एड्रेस होता है ये एक संख्यात्मक नेटवर्क जो होता है ये होता है, लेबल होता है। और एक संख्यात्मक नेटवर्क लेबल कहाँ आया है? देखिए ये आया है ऑप्शन नंबर ए में, तो हमारा यहाँ पे ए नंबर राइट आंसर हो जाएगा। आपको याद रखना है कि आईपी एड्रेस जो होता है एक संख्यात्मक नेटवर्क लेबल होता है। फिर देखिए आ जाएंगे 29 नंबर हमारा क्वेश्चन क्या कह रहा है कि ओ, ओ टी सी दवा क्रोसिन, एक दवा जो ओ टी सी दवा जो क्रोसिन होती है इसका काम ये कि ये किस प्रकार की दवा है? तो देखिए ऑप्शन ए में आया है दर्दनाशक, ऑप्शन बी में है ज्वरनाशक, ऑप्शन सी में है दर्दनाशक एवं जर ज्वरनाशक दोनों, या फिर ऑप्शन डी है रोगाणुरोधक। तो याद रखिएगा ओटीसी दवा जो क्रोसिन होती है ये दर्दनाशक एवं ज्वरनाशक दोनों होती है, जो कि आया है ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी में, इसलिए हमारे यहाँ पे सी नंबर यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। आपको याद रखना है कि ओटीसी दवा जो क्रोसिन होती है ये दर्दनाशक एवं ज्वरनाशक दोनों, मतलब बुखार और दर्द दोनों के लिए होता है, इसलिए ऑप्शन नंबर हमारा यहाँ पे सी राइट आंसर हो जाएगा। फिर देखिए आ जाएंगे यहाँ पे नेक्स्ट नंबर हमारा क्वेश्चन क्या कह रहा है कि भारत में राष्ट्रीय सुशासन दिवस कब मनाया जाता है? तो याद रखिएगा भारत में राष्ट्रीय सुशासन दिवस जो मनाया जाता है ये मनाया जाता है 25 दिसंबर को। 25 दिसंबर देखिए आया है, ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी में आया है, तो इसलिए हमारा यहाँ पे बी नंबर यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। आपको याद रखना है भारत में राष्ट्रीय सुशासन दिवस जो मनाया जाता है ये मनाया जाता है 25 दिसंबर को। फिर देखिए आ जाएंगे नेक्स्ट नंबर हमारा क्वेश्चन क्या कह रहा है कि अब 5 और 10 रुपए के सिक्के किससे बनाए जाते हैं? मतलब अब जो 5 और 10 रुपए के जो सिक्के बनाए जा रहे हैं उसमें किस मटेरियल का यूज़ किया जा रहा है? देखिए ऑप्शन ए में है ferritic stainless steel, option B में है चांदी एवं स्टील, ऑप्शन सी में है ताम्र निकल मिश्र मिश्र धातु, या फिर ऑप्शन डी में है तांबा एवं पीतल। तो जानते रहिएगा अब जो 5 और 10 रुपए के जो सिक्के बनाए जा रहे हैं उसमें ताम्र और निकल का मिश्र धातु का यूज़ किया जाता है, और ताम्र निकल मिश्र धातु देखिए ऑप्शन नंबर यहाँ सी में आया है, तो इसलिए हमारे यहाँ पे सी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। आपको याद रखना है कि 5 और 10 रुपए के जो सिक्के बनाए जा रहे हैं वो ताम्र और निकल की मिश्र धातु से बनाए जा रहे हैं। फिर देखिए आ जाएंगे 32 नंबर हमारा क्वेश्चन क्या कह रहा है कि निम्नलिखित में निम्नलिखित पूर्व प्रधानमंत्रियों में से किसका नाम भारतीय करेंसी नोटों पर देखा जा सकता है? तो किसका देखा जा सकता है? देखिए ऑप्शन ए, ए में है अटल बिहारी वाजपेयी, ऑप्शन बी में है इंदिरा गांधी, ऑप्शन सी में है डॉक्टर मनमोहन सिंह, ऑप्शन डी में है नरसिम्हा राव। तो हमारा राइट आंसर होगा option number C doctor Manmohan Singh. जी हाँ, याद रखिएगा कि पूर्व प्रधानमंत्रियों में जिनका नाम भारतीय करेंसी नोटों पर देखा जा सकता है वो है डॉक्टर मनमोहन सिंह, जो कि ऑप्शन नंबर सी में है, इसलिए हमारा यहाँ पे सी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। फिर देखेंगे 33 नंबर हमारा क्वेश्चन क्या कह रहा है कि तांत्रिका योगिनी, तांत्रिका योगिनी पंथ का मूल माना, मूल माना जाता है। तो जो तंत्रिका योगिनी पंथ का जो मूल माना जाता है वो किस राज्य को माना जाता है? तो याद रखिए कि तंत्रिका योगिनी का जो मूल माना जाता है वो माना जाता है ओडिशा को। और ओडिशा देखिए है ऑप्शन नंबर सी में, तो हमारे यहाँ पे सी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। आपको याद रखना है कि तांत्रिका जो तांत्रिक योगिनी पंथ का जो मूल माना जाता है वो किस, किस राज्य को माना जाता है? उड़ीसा राज्य को, इसलिए ऑप्शन नंबर हमारा सी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। फिर देखिए आ जाएंगे थर्टी फोर नंबर हमारा क्वेश्चन क्या कह रहा है कि महात्मा गांधी द्वारा भारत छोड़ो आंदोलन किस वर्ष शुरू किया गया था? तो आपको याद रखना है कि महात्मा गांधी द्वारा भारत छोड़ो आंदोलन जो शुरुआत किया गया था वो किया गया था उन्नीस सौ बयालीस में। उन्नीस सौ बयालीस देखिए ऑप्शन नंबर बी में है, तो हमारे यहाँ पे बी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। आपको याद रखना है महात्मा गांधी द्वारा भारत छोड़ो आंदोलन की जो शुरुआत की गई थी वो उन्नीस सौ बयालीस में की गई थी। फिर देखिए आ जाएंगे थर्टी फाइव नंबर हमारा क्वेश्चन कह रहा है कि स्वच्छ भारत मिशन किस लिए है? तो स्वच्छ भारत मिशन जो चलाया गया है इसका उद्देश्य क्या है? तो देखिए एक एक ऑप्शन को इसमें पढ़ते हैं। देखिए ऑप्शन ए में है स्वच्छ भारत उपकर लगाने, उपकर लगाने और राजस्व अर्जित करने के लिए, या फिर ऑप्शन बी मशहूर हस्तियों से सड़कों की सफाई कराने के लिए, या फिर ऑप्शन डी ऑप्शन सी भारत को स्वच्छ एवं स्वच्छ स्वस्थ बनाने के लिए, और ऑप्शन डी में है अपशिष्ट पदार्थ का निपटान करने के लिए। तो याद रखिएगा स्वच्छ भारत मिशन का जो लक्ष्य है वो मेन आपका है भारत को स्वच्छ और स्वस्थ बनाने के लिए इस मिशन को लॉन्च किया गया है स्वच्छ भारत मिशन। इसलिए हमारा जो ऑप्शन नंबर सी होगा हमारा राइट आंसर हो जाएगा। आपको याद रखना है स्वच्छ भारत मिशन का जो मूल जो लक्ष्य जो है वो क्या है कि भारत को स्वच्छ बनाना और स्वस्थ बनाना। फिर क्या आ जाएंगे थर्टी सिक्स नंबर हमारा क्वेश्चन कह रहा है कि भारत में पश्चिमी शिक्षा और अंग्रेजी भाषा शुरू करने की वकालत किसने की थी? तो जान, जानते रहिएगा भारत में पश्चिमी शिक्षा और अंग्रेजी भाषा शुरू करने की वकालत जिन्होंने की थी वो हैं राजा राम मोहन राय। और राजा राम मोहन राय दिखे हैं ऑप्शन नंबर बी में आए हैं, तो हमारे यहाँ पे बी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। आपको याद रखना है कि पश्चिमी शिक्षा और अंग्रेजी भाषा हमारे देश में शुरू करने की जो वकालत जिन्होंने की थी वो कौन थे? डॉक्टर ये आपका राजा राम मोहन राय जी। फिर देखिए आ जाएंगे नेक्स्ट नंबर हमारा क्वेश्चन क्या कह रहा है कि ना थर्टी सेवन नंबर भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के दौरान समाचार पत्र यंग इंडिया को किसके द्वारा प्रकाशित किया गया था? तो याद रखिएगा भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के दौरान समाचार पत्र जिसका नाम क्या है यंग इंडिया, इसको प्रकाशित किया गया था महात्मा गांधी जी के द्वारा। और महात्मा गांधी दिखे हैं ऑप्शन नंबर सी में, तो हमारे यहाँ पे सी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। आपको याद रखना है कि भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के दौरान समाचार पत्र जिसका नाम था यंग इंडिया, इसको प्रकाशित किया गया था महात्मा गांधी जी के द्वारा। फिर देखिए आ जाएंगे थर्टी एट नंबर हमारा क्वेश्चन क्या कह रहा है कि देखिए आया है बी आई ओ एस क्या कार्य करता है? जो बी आई ओ एस होता है ये क्या काम करता है? तो जानते रहिएगा बी आई ओ एस जानते रहिएगा कंप्यूटर की टर्मिनोलॉजी है, इसका काम होता है सिस्टम हार्डवेयर के पुर्जों को प्रारंभ करना, इसका जो मुख्य काम होता है, इसलिए हमारा ऑप्शन नंबर ए नंबर यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। आपको याद रखना है कि बी आई ओ एस का जो कार्य होता है वो सिस्टम हार्डवेयर के पुर्जों को प्रारंभ करना या शुरू करना होता है, इसका मुख्य काम होता है, इसलिए हमारा यहाँ ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। फिर देखिए आ जाते हैं ट्वेंटी नाइन नंबर हमारा क्वेश्चन क्या कह रहा है, थर्टी नाइन क्या कह रहा है कि आया है ऑन्कोलॉजी, ऑन्कोलॉजी किस बीमारी के उपचार से जुड़ा है? तो जानते रहिएगा ऑन्कोलॉजी जो है ये जुड़ा हुआ है इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी कैंसर। जी हाँ, एंकोलॉजी जो है, एंकोलॉजी जो है ये कैंसर के उपचार से जुड़ी टर्मिनोलॉजी है, इसलिए यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी को यहाँ पे क्लिक कर देंगे। आपको याद रखना है कि एंकोलॉजी का जो संबंध है वो किस बीमारी से है, कैंसर से है। फिर देखिए आ जाएंगे फोर्टी नंबर हमारा क्वेश्चन क्या कह रहा है कि थार रेगिस्तान में स्थित है, जो थार रेगिस्तान है उसमें कौन सा राज्य स्थित है? तो याद रखना है थार रेगिस्तान जो है ये राजस्थान में स्थित है। राजस्थान दिखा है ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी में, तुम्हारा यहाँ पे बी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। आपको याद रखना है कि थार का रेगिस्तान जो है उसमें कौन सा राज्य आता है, राजस्थान आता है। फिर देखिए आ जाएंगे नेक्स्ट नंबर हमारा क्वेश्चन क्या कह रहा है कि में विटामिन डी सबसे ज़्यादा होता है, तो किसमें सबसे ज़्यादा विटामिन डी होता है? देखिए ऑप्शन ए में है बिनौला मतलब कॉटन सीड, या फिर ऑप्शन बी में है जैतून का तेल, ऑप्शन सी में है कॉड लीवर या जिसे मछली का तेल भी कहते हैं, ऑप्शन डी में है सूरजमुखी का तेल। तो याद रखिएगा विटामिन डी सबसे ज़्यादा जो पाया जाता है वो पाया जाता है कॉड लीवर यानी मछली के तेल में, जो कि ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी में है। तो हमारा यहाँ पे सी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। आपको याद रखना है कि विटामिन डी की सबसे ज़्यादा जो मात्रा पाई जाती है वो कॉड लीवर यानी मछली के तेल में पाया जाता है। फिर देखिए आ जाएंगे फोर्टी टू नंबर हमारा क्वेश्चन क्या कह रहा है कि भारत का संविधान दिवस, भारत का संविधान दिवस मनाया जाता है। तो भारत का जो संविधान दिवस मनाया जाता है ये कब मनाया जाता है? तो जानते रहिएगा भारत का संविधान दिवस जो मनाया जाता है ये मनाया जाता है छब्बीस नवंबर को। छब्बीस नवंबर देखिए ऑप्शन नंबर सी में, तो हमारे यहाँ पे सी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। आपको याद रखना है कि भारत का संविधान दिवस छब्बीस नवंबर को मनाया जाता है। फिर देखिए आ जाएंगे फोर्टी थ्री नंबर हमारा क्वेश्चन क्या कह रहा है कि भारत की मवेशी नोग रोग निगरानी एवं पूर्वानुमान प्रणाली का नाम क्या है? तो याद रखिएगा भारत की मवेशी रोग निगरानी एवं पूर्वानुमान प्रणाली का जो नाम है वो है बायोसेफ्टी लेबोरेटरी। और बायोसेफ्टी लेबोरेटरी दिखे आया है ऑप्शन नंबर यहाँ पे आया है, ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी में आया है, इसलिए हमारे यहाँ पे सी नंबर यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। तो यहाँ पे हम सी नंबर को यहाँ पे हम अपना क्लिक कर देंगे। आपको याद रखना है कि भारत के मवेशी रो-, रोग निगरानी एवं पूर्वानुमान प्रणाली का जो नाम है वो क्या है, बायोसेफ्टी लेबोरेटरी। फिर आ जाएंगे नेक्स्ट क्वेश्चन में। देखिए आ जाते हैं 44 नंबर हमारा क्वेश्चन क्या कह रहा है कि की उपस्थिति के कारण हमें वह गंध महसूस होता है जिससे एलपीजी सिलेंडर लीक होने का पता चलता है। इसका मतलब कि जो हमारे यहाँ जो घर में जो रसोई गैस होती है उसमें कौन सा चीज़ मौजूद होता है कि जिसकी वजह से जब गैस लीकेज होती है तो उसकी स्मेल से हमें पता चल जाता है कि गैस लीकेज है। तो वो, वो गंध जो आती है वो किस वजह से आती है, किसके वजह से? तो याद रखिएगा ये जो हमारा राइट आंसर होगा वो होगा सल्फर यौगिक। सल्फर यौगिक इसमें होने की वजह से, सल्फर यौगिक की वजह से ही हमें पता चलता है कि गैस लीकेज हो रही है, कि गैस की जो महक आती है वो सल्फर यौगिक की वजह से आती है। इसलिए ऑप्शन नंबर हमारा जो सी होगा यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। फिर देखिए आ जाएंगे 45 नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है कि भारतीय सशस्त्र बलों ने ऑपरेशन मेघदूत का संचालन कहाँ पर किया था? तो जानते रहिएगा भारतीय सशस्त्र बलों ने ऑपरेशन मेघदूत का जो उन्होंने संचालन किया था ये किया था सियाचिन में, और सियाचिन लिखा है ऑप्शन नंबर सी में, तो हमारे यहाँ पे सी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। आपको याद रखना है कि भारत के सशस्त्र बलों ने ऑपरेशन मेघदूत का जो संचालन किया था ऑपरेशन का, ये सियाचिन में किया था। फिर देखिए आ जाएंगे नेक्स्ट नंबर हमारा क्वेश्चन क्या कह रहा है कि 46 नंबर, दबाव को से नापा जाता है। तो जो दबाव होता है उस दबाव को किस चीज़, किसी भी चीज़ को जो दबाव होता है, दबाव को किस चीज़ से नापा जाता है? तो याद रखिएगा दबाव को जो नापा जाता है वो माल नापा जाता है बल एवं क्षेत्रफल से। और बल एवं क्षेत्रफल की बात देखिए आया है ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी में, तो हमारा यहाँ पे सी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। आपको याद रखना है कि दबाव को जो नापा जाता है वो द्रव्यमान एवं घनत्व से नहीं नापा जाता, और किए गए कार्य से भी नहीं नापा जाता, बल की दूरी से भी नहीं नापा जाता, बल्कि मापा जाता है किससे, बल एवं क्षेत्रफल से। इसलिए हमारा सी नंबर यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। फिर देखिए आ जाएंगे हमारा फोर्टी सेवन नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है कि मोबाइल फ़ोन, मोबाइल फ़ोन का उपयोग करके धन हस्तांतरण करने वाली प्रक्रिया को कहा जाता है। इसका मतलब मोबाइल फ़ोन का प्रयोग करके जो आप मनी, पैसे जो है एक, एक अकाउंट से दूसरे अकाउंट में मोबाइल के द्वारा भेजते हैं, तो वो जो आप पैसे भेजते हैं उस, उसी को धन स्थानांतरण कहते हैं। तो कह रहे हैं उस प्रक्रिया को हम क्या कहते हैं। जैसे नॉर्मली सब लोग तो भेजते ही हैं, तो जानते रहिएगा कि जो मोबाइल फ़ोन से आप पैसे एक फ़ोन से दूसरे फ़ोन या एक अकाउंट से दूसरे अकाउंट में जो आप वो करते हैं, देते हैं, उसे हम कहते हैं I am P S. और I am P S देखिए है ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी में है, तो हमारे यहाँ पे सी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। आपको याद रखना है कि मोबाइल फ़ोन का प्रयोग करके धन हस्तांतरण या फिर धन को मतलब पैसे को भेजने या जो दूसरे अकाउंट में हम सेंड करते हैं मोबाइल फ़ोन का कर, प्रयोग करके, उसे हम क्या बोलते हैं, I am P S. फिर देखिए आ जाएंगे फोर्टी एट नंबर हमारा क्वेश्चन क्या कह रहा है कि माचिस की तीलियों में होता है, तो माचियों, माचिस की जो तीलियों में जो ऊपर मसाला या जो लगा रहता है वो क्या होता है? तो जानते रहिएगा माचिस की तीलियों में जो होता है वो फास्फोरस लगा होता है। फास्फोरस दिखा है ऑप्शन नंबर बी में, तो हमारा यहाँ पे बी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। आपको याद रखना है कि माचिस की तीलियों में फास्फोरस होता है। फिर देखिए आ जाएंगे नेक्स्ट नंबर हमारा क्वेश्चन क्या कह रहा है कि I F, I F S C, I F S C किसका संक्षिप्त रूप है, या यूं कहिए कि I F S C का फुल फॉर्म क्या होता है। तो जानते रहिएगा I F S C जो होता है इसका जो फुल फॉर्म होता है वो होता है इंडियन फाइनेंशियल सिस्टम कोड। और इंडियन फाइनेंशियल सिस्टम कोड देखिए आया है ऑप्शन नंबर हमारे यहाँ देखिए आया है बी में आया है इंडियन फाइनेंशियल सिस्टम कोड, इसलिए हमारा यहाँ पे बी नंबर यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। आपको याद रखना है कि I F S C का जो फुल फॉर्म होता है या जिसका ये शॉर्ट फॉर्म है वो किसका है, इंडियन फाइनेंशियल सिस्टम जो आता है सिस्टम कोड, ये है, ये आपको याद रखना है। फिर देखिए आ जाएंगे नेक्स्ट नंबर हमारा क्वेश्चन क्या कह रहा है कि राज्यसभा के सदस्यों का चुनाव किसके द्वारा किया जाता है। तो याद रखिएगा राज्यसभा के सदस्यों का जो चुनाव किया जाता है वो किया जाता है राज्यों, राज्यों की विधानसभाओं के सदस्यों के द्वारा, और राज्यों की विधानसभाओं के सदस्यों के द्वारा की बात आई है ऑप्शन नंबर ए में, तो हमारा यहाँ पे ए नंबर राइट आंसर हो जाएगा। आपको याद रखना है कि राज्यसभा के सदस्यों का जो चुनाव किया जाता है वो किया जाता है राज्यों की विधानसभाओं के सदस्यों के द्वारा। फिर देखिए आ जाएंगे 51 नंबर हमारा क्वेश्चन क्या कह रहा है कि सूर्य को देखने के लिए किस यंत्र का प्रयोग किया जाता है। देखिए ऑप्शन ए में क्या आया है, आया है स्ट्रोबोस्कोप, ऑप्शन बी में है टेलीस्कोप, ऑप्शन सी में है हेलियोस्कोप, ऑप्शन डी में है सन मीटर। तो याद रखिएगा सूर्य को देखने के लिए जिस यंत्र का प्रयोग किया जाता है वो है हेलियोस्कोप, और हेलियोस्कोप देखिए आया है ऑप्शन नंबर सी में आया है, तो हमारे यहाँ पे सी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। आपको ये पॉइंट याद रखना है कि सूर्य को देखने के लिए जिस यंत्र का प्रयोग करते हैं वो कौन सा है, वो है हेलियोस्कोप। फिर देखिए आ जाएंगे 52 नंबर हमारा क्वेश्चन क्या कह रहा है कि प्रथम भारतीय संचार उपग्रह है, तो कौन सा है, तो जानते रहिएगा प्रथम भारतीय संचार जो उपग्रह है वो है आर्यभट्ट, और आर्यभट्ट आया है ऑप्शन नंबर ए में, तो हमारा यहाँ पे ए नंबर राइट आंसर हो जाएगा। आपको याद रखना है कि प्रथम भारतीय संचार जो उपग्रह उपग्रह है वो है आर्यभट्ट। फिर देखिए आ जाएंगे नेक्स्ट नंबर हमारा क्वेश्चन कह रहा है कि शिमला समझौता जो कि 1972 में हुआ था पर किनके द्वारा हस्ताक्षर किए गए थे। मतलब जो शिमला समझौता हुआ था वो भारत और पाकिस्तान के बीच में हुआ था, तो भारत और पाकिस्तान की तरफ से कौन कौन लोगों ने साइन किया था, तो जानते रहिएगा शिमला समझौता जो कि 1972 में हुआ था, इस पे जो हस्ताक्षर हुए थे वो हुए थे इंदिरा गांधी एवं जेड ए भुट्टो द्वारा, और इंदिरा गांधी एवं जेड ए भुट्टो की बात किया है ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी में आया है, तो हमारा यहाँ पे बी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। आपको याद रखना है कि शिमला समझौता जो कि हुआ था 1972 में, इस पर हस्ताक्षर जो हुए थे इस समझौते पर उसमें भारत की तरफ से इंदिरा गांधी जी ने किया था और पाकिस्तान की तरफ से जेड ए भुट्टो द्वारा साइन उस पर किया गया था, तो इंदिरा एवं जेड जेड ए भुट्टो के द्वारा इस पर साइन किया गया था। फिर देखिए आ जाएंगे फिफ्टी फोर फाइव नंबर हमारा क्वेश्चन क्या कह रहा है कि ग्लूकोमीटर, ग्लूकोमीटर के बारे में निम्नलिखित निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है। तो जो ग्लूकोमीटर होता है इसके बारे में कौन सा कथन सही है, तो पहले ग्लूकोमीटर जान लीजिए होता क्या है। ग्लूकोमीटर से हम ब्लड में ग्लूकोज की मात्रा कितनी है ये नापने का काम किया जाता है। ये एक मशीन होती है जो कि ब्लड में ग्लूकोज की मात्रा कितनी है कितनी नहीं ये बताने का काम करती है। तो अब देखिए ऑप्शन क्या कह रहा है कि यह एक चिकित्सीय उपकरण है, तो चिकित्सीय उपकरण तो है ही, ये तो पता ही है। यह एक गैर चिकित्सीय उपकरण है, तो नहीं, ये तो बिल्कुल गलत हो गया। इसका उपयोग हवा में ऑक्सीजन के स्तर को नापने के लिए किया नहीं, हवा में हवा के स्तर को नापने के लिए नहीं, बल्कि ब्लड में ग्लूकोज की मात्रा को नापने किया जाता है, इसलिए ये भी ऑप्शन गलत हो जाएगा। फिर इसका उपयोग हवा में नाइट्रोजन के स्तर को नापने के लिए किया जाता है, ये भी गलत है। तो हमारे पास एक ही ऑप्शन बच रहा है कि यह एक चिकित्सीय उपकरण है। हाँ, अगर इसमें कहीं एक ऑप्शन ये होता कि यह एक चिकित्सीय उपकरण है और जो ब्लड में ग्लूकोज की मात्रा को नापने के लिए जिसका प्रयोग किया जाता है, ये आया होता तो हम उसको क्लिक करते थे, बट ऐसा कोई ऑप्शन है नहीं, तो हमारे पास एक ही ऑप्शन है, वह है ऑप्शन नंबर ए। तो ग्लूकोमीटर को हम क्या मानेंगे, यह एक चिकित्सीय उपकरण है जो ब्लड में ग्लूकोज की मात्रा को मापने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है। फिर देखिए आ जाते हैं नेक्स्ट नंबर हमारा, और ये हमारा आज का लास्ट क्वेश्चन है।
क्वेश्चन कह रहा है कि जैव प्रौद्योगिकी का तात्पर्य क्या है? तो जो जैव प्रौद्योगिकी है, प्रौद्योगिकी है, जो बायोटेक्नोलॉजी है, इसका क्या मतलब होता है? तो देखिए ऑप्शन ए में क्या है, बैक्टीरिया का तकनीकी अध्ययन करना, या फिर ऑप्शन बी में है शरीर में रसायनों का तकनीकी अध्ययन करना, ऑप्शन सी में है मानव शरीर रचना विज्ञान के क्षेत्र में तकनीकी का इन्फ्यूज़न, या फिर ऑप्शन डी में है औद्योगिक प्रक्रियाओं में सजीवों का उपयोग। तो याद रखिएगा हमारा जो सही आंसर होगा जैव प्रौद्योगिकी या बायोटेक्नोलॉजी जो होता है, इसमें याद रखना है कि ये जो होता है औद्योगिकी प्रक्रियाओं में सजीवों का उपयोग को ही हम क्या बोलते हैं, बायोटेक्नोलॉजी बोलते हैं। इसके बारे में थोड़ा सा और जान लीजिए, बायोटेक्नोलॉजी होता क्या है। जानते हैं कि बायोटेक्नोलॉजी जिसे हम जैव प्रौद्योगिकी भी कहते हैं, यह वह तकनीक है जिसमें जीवधारियों या जीवधारियों से प्राप्त होने वाले पदार्थों का उपयोग करके उत्पादों का निर्माण या उसमें सुधार का अध्ययन किया जाता है। जैसे स्वास्थ्य हो गया, कृषि हो गया, पशुपालन हो गया, उद्योग, पर्यावरण आदि चिकित्सीय चीज़ों में भी इसका प्रयोग किया जाता है। तो मैं भी आपको यहाँ वन बाई वन जो भी हमने यहाँ फिफ्टी फाइव क्वेश्चन यहाँ पे डिस्कस किए वो सारी चीज़ें क्लियर हो रही होंगी। अगर सारी चीज़ें क्लियर हो रही हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि हम आपके लिए ऐसे वीडियो लाते रहेंगे। तो चलिए आज कितने रखते हैं। Thank you very much for watching this video. Thank you.